फ्रेंड्स, एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर हैं और इस दफ़ा का टॉपिक जो है वो इंटरनेशनल रिलेशंस के पेपर से लिया है। Examine the Chinese strategic vision behind the Belt Road Initiative और BRI, also known as the One Belt Road और OBOR. ये इंटरनेशनल रिलेशंस का पेपर था सीएसएस का पाकिस्तान के अंदर, जिसमें उसने पूछा कि चाइना का strategic vision One Belt One Road के पीछे क्या है। One Belt One Road एक प्रोजेक्ट है चाइना का, इसको हम देखेंगे, जिसको OBOR भी कहते हैं, और इसी प्रोजेक्ट को BRI यानी कि The Belt Road Initiative भी कहा जाता है। और अगर आपको आसान तौर पे जानना है तो इसी का ही हिस्सा है सी पैक जो पाकिस्तान के अंदर है। तो देखते हैं कि ये आखिर में है क्या, सी पैक क्या है, OBOR क्या है, या ये BRI क्या है, ये ये सब चीज़ें कुल मिला के क्या है। तो जल्दी से हम देखते हैं। मैं हूं मोहम्मद नौफल सफ़ान, belongs to Sir Nofil's Academy, और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो Belt Road Initiative BRI को हम OBOR के नाम से भी जानते हैं, जिसको हम One Belt One Road कहते हैं, और ये सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट है जो कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंदर जो है वो कायम किया गया। बेसिकली ये ब्रेन चाइल्ड था, यानी कि यूनाइट जो चाइना के प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग, उन्होंने 2013 के अंदर इक़्तिदार में आने के बाद ये अपने इस विज़न का ख़याल तमाम दुनिया के सामने करना शुरू किया और बहुत तेज़ी से इसको जो है वो अमली जामा पहना दिया गया, इसको प्रैक्टिकली जो है वो इम्प्लीमेंट कर दिया गया। और लेटर ऑन जो है वो गवर्नमेंट ऑफ चाइना ने इस हवाले से चार से लेके आठ ट्रिलियन की जो है वो इन्वेस्टमेंट जो है उसकी अनाउंसमेंट करी, जिसका बहुत बड़ा हिस्सा इस वक्त जो है वो लग चुका है। और इसका बहुत बड़ा हिस्सा जो है इस Belt Road Initiative, जिसको हम BRI या OBOR कह रहे हैं, One Belt One Road, ये तकरीबन सत्तर ममालिक तक अब फैल चुका है। ये बहुत सारी जगहों पे इस इस सिलसिले में पूरी दुनिया के अंदर जो है वो चाइना ने इन्वेस्टमेंट करी, जो मैंने आपको बताया कि चार से आठ ट्रिलियन डॉलर्स की है। आठ ट्रिलियन डॉलर्स, ट्रिलियन डॉलर्स, आप इसकी गिनती को भी शायद काउंट नहीं कर सकेंगे। और इसके अंदर जो है वो चाइना ने रोड्स बनाए हैं, रेलवे ट्रैक्स बनाए हैं, इवन ये कि ब्रिजेस बनाए हैं दरियाओं के ऊपर, और और जो है वो इस तरीके से सत्तर से ज़्यादा ममालिक को जो है वो उसने कनेक्ट कर दिया है चाइना से और आपस में इंटरलिंक कर दिया है। और इस वजह से, इस बड़ी इन्वेस्टमेंट की वजह से ये सारे के सारे ममालिक कहीं ना कहीं चाइना के जो है वो तले आ गए हैं, चाइना के जो है वो छत्तर छाया में चले गए हैं, चाइना की जो है वो जो है पैट्रोनाइजेशन के अंडर में चले गए हैं, कहीं ना कहीं उनके एहसानमंद हो गए हैं, आभारी हो गए हैं उनके। तो ये सारे के सारे इस वक्त सिलसिला है। और ये चाइना के जो प्रेसिडेंट हैं मौजूदा शी जिनपिंग, उनकी ब्रेन, उनके दिमाग का ये सारी की सारी कारस्तानी है।
चलें देखते हैं कि ये बेसिकली जो है वो OBOR क्या है। तो OBOR दरअसल सात रास्ते हैं जो कि बनाए हैं चाइना ने पूरी दुनिया के अंदर। मैं बताता हूँ कैसे। पहला रास्ता जो है वो आप देख सकते हैं कि नक्शे के अंदर ये चाइना, मंगोलिया और रशिया को आपस में मिलाएगा। ये जो आपको ऑरेंज कलर की लाइन नज़र आ रही है, ये ग्रीन कलर का एरिया जो है वो चाइना है, और चाइना से आप देख सकते हैं कि होता हुआ ये इस जगह कहीं मंगोलिया एक कंट्री है, लैंडलॉक कंट्री है, और यहाँ से फिर ये रशिया तक जा रहा है। तो ये जो है वो पहला रास्ता होगा जो कि OBOR का जो है ये बन रहा है, अंडर कंस्ट्रक्शन है। इसी तरीके से दूसरा रास्ता जो है वो ये न्यू यूरेशियन लैंड ब्रिज है, और ये जो है ये आप देख सकते हैं कि कहीं इस जगह पे आपको नज़र आ रहा है कि चाइना से होता हुआ ये जो है वो चाइना के सूबे लिन योंगोंग से होता हुआ जियान जियांगसू प्रोविंस से होता हुआ और फिर ये यूरोप में दाखिल हो जाएगा। नीदरलैंड यूरोप के अंदर जो है रॉटरडम, पोर्ट ऑफ रॉटरडम जो है वो एक इलाका है, एक पोर्ट है नीदरलैंड की यूरोप के अंदर, वहाँ तक ये जो है वो रास्ता बनाया जाएगा। इसमें भी बहुत सारे ब्रिजेज़ हैं, इसमें रेलवे ट्रैक्स हैं और इसका बेशतर काम जो है वो हो चुका है, ठीक है जी। और इवन ये कि इस पे इस वक्त इस रास्ते के ऊपर जो है वो रेलगाड़ियाँ और दूसरी जो ट्रांसपोर्ट है वो इस वक्त बाकायदा जारी है, इस वक्त हो रही है इस जगह पे। ये मकसद ये कि प्रैक्टिकली इस वक्त इम्प्लीमेंट हो गया है। तीसरा जो है वो China Central West Asian Economic Corridor है, और ये जो है वो बेसिकली आप देख सकते हैं कि सिनकियांग सूबा जो है उसको कज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उसके बाद ईरान और टर्की से मिला दिया जाएगा। यानी कि ये पूरा सेंट्रल एशिया से होता हुआ जो है वो ईरान और टर्की, यानी कि जो ऑयल रिच कंट्रीज़ हैं उन सबको जो है वो चाइना से मिला दिया जाएगा, ठीक है जी। इसके बाद जो चौथा है वो China India China peninsula economic corridor है, और ये आप देख सकते हैं कि ये इस जगह पे कहीं चाइना जो है वो इंडिया के साथ जो है कोलैबोरेशन में इस हिस्से को चाइना के साथ जो है वो कनेक्ट कर देगा, इंडिया और चाइना भी कनेक्ट हो जाएंगे आपस में। फिर इसके बाद जो है वो मशहूर ज़माना सी पैक, यानी कि जो कि सिंकियांग सूबा जो चाइना का है वहाँ से लेके पाकिस्तान के जो बलूचिस्तान सूबा है उस उसमें मौजूद ग्वादर पोर्ट जो है वहाँ तक जाएगा और यूँ अरेबियन सी तक जो है वो चाइना की पहुँच जो है हो जाएगी। और इसके बाद छठे नंबर पे Bangladesh China Myanmar economic corridor है, और ये आप देख सकते हैं कि कहीं इस जगह पे आपको नज़र आ रहा है कि म्यांमार चाइना और जो है वो इंडिया को जो है वो आपस में कनेक्ट कर दिया जाएगा इस रूट के ज़रिए से। और आखिर में एक मैरीटाइम सिल्क रूट रोड जो है वो रूट है जो कि साउथ चाइना सी से इंडियन ओशियन और इंडियन ओशियन से फिर यूरोप और अफ्रीका तक चली जाएगी। ये जो आपको ये डैश डैश वाली जो लाइन नज़र आ रही है ये बेसिकली जो है मैरीटाइम रूट है, यानी कि समंदर के रास्ते से जो है वो चाइना कुछ फैसिलिटीज़ जो हैं वो ऐसी डेवलप कर रहा है कि ये एक बहरी जहाज़ों के लिए जो जो।
रास्ता है वो बनेगा और यहाँ से जो है वो समुद्री जहाज़ जो है वो यहाँ से होते हुए आप देख सकते हैं कि यूरोप में जो है वो एंटर हो जाएंगे। तो ये सातवां जो है वो ट्रैक है। तो ये सेवन जो है वो कॉरिडोर्स जो हैं वो आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे आपको नज़र आ रहे हैं। थोड़ा सा हम इसका स्ट्रेटेजिक विजन देख लेते हैं कि स्ट्रेटेजिक विजन क्या है, चाइना ये सब कुछ क्यों कर रहा है। तो पहला तो उसकी इकोनॉमिक डोमिनेंस है कि वो इसके ज़रिए से इकोनॉमिक डोमिनेंस हासिल कर लेगा। चाइना OBOR के ज़रिए से यूएस के की कई दहाइयों से मौजूद इकोनॉमिक डोमिनेंस और डॉलर की इजारादारी को ख़त्म कर देगा। इसके लिए OBOR के ज़रिए वो तीन बर आज़म में घुस जाएगा और अपनी बात को मनवाने की ज़्यादा बेहतर पोजीशन में होगा। नंबर टू ये कि ये बेसिकली इन्हेंस करेगा, ये जो इस, इसका जो स्ट्रेटेजिक विजन है, चाइना जो OBOR बना रहा है उसकी उसकी मेन वजह यह है कि वो अपने डिप्लोमेटिक और जो है वो रीजनल जो अपनी पावर है उसको भी जो है वो और ज़्यादा स्ट्रेंथन करना चाहता है। चाइना OBOR के ज़रिए बेहतर तौर पर अपने डिप्लोमेटिक यानी कि बैनुल अक़वामी ताल्लुकात को इस्तेमाल कर सकेगा और बहुत से रीजनल फ़ैसलों में आइंदा चाइना का ही किरदार फ़ैसला कुन होगा। ना सिर्फ यही नहीं बल्कि वर्ल्ड पॉलिटिकल डोमिनेंस भी OBOR के ज़रिए मिल जाएगी इसको। OBOR के होते चाइना यकीनन कहीं आगे चलकर इस बात को भी मुमकिन बनाना चाहेगा कि वो दुनिया की सियासी सूरत हाल में भी अपने फ़ैसलों को लागू करवा सके। इसके साथ साथ जो चौथा जो इसका स्ट्रेटेजिक विजन है वो जियोपॉलिटिकल रीअलाइनमेंट है। जाहिर सी बात है OBOR की अहमियत इतनी है कि ना चाहते हुए भी वो मुल्क भी चाइना को का हिस्सा बनने जा रहे हैं जो कि चाइना को ज़्यादा पसंद नहीं करते। यानी कि इसमें एक बड़ी मिसाल इंडिया की है। इंडिया और चाइना बेसिकली एक दूसरे को पसंद नहीं करते, लेकिन जो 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 चाइना का ये प्रपोज़ल है, चाइना का जो ये OBOR का जो पूरा का पूरा जो ये प्रोजेक्ट है, ये इतना अट्रैक्टफुल है और इतना बेनिफिशियल है हर कंट्री के लिए कि ना चाहते हुए भी जो है वो ऐसे कंट्रीज़ जिनके चाइना से बहुत अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं वो भी इसका हिस्सा बनने जा रहे हैं या बन चुके हैं। और यूँ आप देखते हैं कि जियो पॉलिटिकल रीअलाइनमेंट होगी, ये नए दुनिया का जो है वो नया नक्शा जो है वो आपके सामने आएगा, एक नई जियो पॉलिटिकल रीअलाइनमेंट आपको नज़र आएगी। एनर्जी सप्लाई रूट की जो है वो सेफ्टी और इस्टेब्लिश हो जाएगी। OBOR ना सिर्फ कई मुल्कों को तिजारत के मौक़े ही फराहम नहीं करेगा बल्कि साथ में OBOR दुनिया को और ख़ास तौर पर साउथ चाइना सी से मुताल्लिक ट्रेड रूट्स को कई मुतबादिल यानी कि अल्टरनेटिव ऑप्शंस फराहम कर देगा। यूँ पेट्रोल की सप्लाई अब सिर्फ स्ट्रेट ऑफ मलाका से ही नहीं बल्कि कई रास्तों से हो सकेगी और यूँ एनर्जी सप्लाई को एक नहीं कई रास्तों के ऑप्शंस अवेलेबल होंगे। जो साउथ चाइना सी और जो ईस्टर्न एशिया के अंदर जो कंट्रीज़ हैं उनके लिए बड़ी वाइटल ये रूट है स्ट्रेट ऑफ मलाका की, और ये जो साउथ चाइना से रास्ता गुजर रहा है और ये सारा का सारा खेल जो है वो चेंज हो जाएगा क्योंकि चाइना OBOR के ज़रिए से बहुत सारे डिफरेंट ऑप्शंस जो है वो डेवलप कर देगा जहाँ से कि पेट्रोल जो है वो सप्लाई हो सकेगा। ना सिर्फ चाइना ही नहीं बल्कि इस रीजन में मौजूद दूसरे मुल्कों को भी इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा।
नंबर सिक्स पे ये कि एशिया पाइवोट पॉलिसी जो है, यानी कि यूएसए की defending freedom of navigation in South China Sea की जो पॉलिसी है, यानी कि बहुत अरसे से जंग अज़ीम दोयम के बाद से, वर्ल्ड वॉर टू के बाद से साउथ चाइना सी, जो चा, चाइना का जो ये इलाका है जहाँ पे कि मलेशिया, फ़िलिपीन, कंबोडिया और आपको जो है वो चाइना के जो है ये कंट्रीज़ नज़र आते हैं, सिंगापुर, मलेशिया, ये पूरा का पूरा ये इस जगह पे ये साउथ चाइना सी बहुत ही इंपॉर्टेंट रूट है। इसके लिए आपको अलग से देखना पड़ेगा। बहरहाल मैं इस वक्त मुख्तसरन बता रहा हूँ कि ये साउथ चाइना सी और यहीं से ही जो है वो बहुत बड़ी ट्रेड रूट है जहाँ से कि बहुत सारी चीज़ें बहरी जहाज़ों के ज़रिए से, समुद्री जहाज़ों के ज़रिए से यहाँ से होती हुई जाती हैं और मुख्तलिफ़ मुल्कों तक पहुँचती है ट्रेड, और बहुत इंपॉर्टेंट ये रूट है। साउथ चाइना सी के अंदर जो है वो गुज़िश्ता पचास से सत्तर साल हो गए और यहाँ पे अमेरिका अपनी मौजूदगी को जो है वो बड़ा डोमिनेट किए हुए है। अमेरिका की बहुत सारी एयर बेस हैं यहाँ पे, बहुत सारे जो है इसके जो है वो आइलैंड्स के ऊपर जो है इसके नेवल बेसेस भी मौजूद हैं, फ़िलिपीन के अंदर भी हैं और भी जगहों पे हैं। तो साउथ चाइना सी के अंदर जो है वो अब नए नई तारीख़ रकम होगी और यहाँ पे भी जो है वो अमेरिका की डोमिनेंस हर आने वाले दिन के साथ कमज़ोर होती जाएगी। ये भी इसका जो है वो चाइना के स्ट्रेटजिक विजन का हिस्सा है। ठीक है जी, सो आई होप कि ये आपके लिए एक बेनिफिशियल क्लास रही होगी और अगर आपको ये प्रेजेंटेशन पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देगा। Thank you.